Hello friends, knoweconomics.in में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम वेरियस अलाइड एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के बारे में जानेंगे। जानेंगे कि इन वेरियस अलाइड एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ का मतलब क्या है और दुनिया के संदर्भ में भारत का इन अलाइड एक्टिविटीज़ के अंदर क्या योगदान है। दोस्तों, देश की जीडीपी को तीन मेन पार्ट में बांटा जा सकता है। पहला एग्रीकल्चरल सेक्टर, जिसे agricultural and allied sector भी कहते हैं। दूसरा है इंडस्ट्रियल सेक्टर और तीसरा है सर्विस सेक्टर। जीडीपी में राष्ट्रीय आय के योगदान के मामले में सर्विस सेक्टर हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सेक्टर है। दोस्तों, जब भी हम जीडीपी का अध्ययन करते वक्त एग्रीकल्चरल सेक्टर या agricultural and allied sector शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो असल में हम यहाँ पर कृषि उपज या एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की ही बात केवल नहीं कर रहे होते हैं, बल्कि इसमें उन दूसरे कामों को भी शामिल किया जाता है जो मूल रूप से कृषि पर निर्भर करते हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं अलाइड एक्टिविटीज़ के बारे में बात करेंगे जो कृषि पर निर्भर होते हैं। 2016-17 के जीडीपी डेटा के हिसाब से कृषि क्षेत्र द्वारा पैदा की गई कुल राष्ट्रीय आय का करीब करीब 40% योगदान इन्हीं अलाइड सेक्टर द्वारा किया जाता है, जबकि 60% योगदान कृषि फसलों का होता है इसमें। दोस्तों, इन अलाइड एक्टिविटीज़ में पहली एक्टिविटी है horticulture, या जिसे हिंदी में बागवानी कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर आप इसका इंग्लिश नाम ही याद रखें, क्योंकि हिंदी नाम में केवल इसके एक पहलू पर ही जोर दिया गया है और horticulture को बागवानी कहने से आपके थॉट लिमिटेड रह सकते हैं। हालांकि इसका लैटिन नाम होर्टस कोलेरे है, जिसमें होर्टस का मतलब है गार्डन या बगीचा और कोलेरे का मतलब होता है कल्टीवेशन या खेती। लेकिन इसे केवल बागवानी कहना ठीक नहीं है, क्योंकि बागवानी इसका केवल एक पहलू है। दोस्तों, horticulture branch of plant based agricultural activity है, यानी पौधे से संबंधित कृषि की एक शाखा है। Horticulture के अंदर ना सिर्फ गार्डन क्रॉप्स यानी बागवानी से संबंधित एक्टिविटीज़ को शामिल किया जाता है, बल्कि इसमें फूलों, साग सब्जियों, सजावटी पौधों, टर्फ मैनेजमेंट, इस तरह के दूसरे कई प्लांट्स की खेती, उसकी प्रोसेसिंग, मार्केटिंग और सेल इत्यादि संबंधित स्टडी और एक्टिविटीज़ को इसमें शामिल किया जाता है। Horticulture का स्कोप काफ़ी बड़ा है, इसका क्षेत्र काफ़ी व्यापक है। दोस्तों, horticulture के अंदर floriculture, olericulture, viticulture, pomology, turf and lawn management, grass cultivation, इस तरह के कई दूसरे एक्टिविटीज़ को भी शामिल किया जाता है। हम सिंपली इन्हें horticulture कह देते हैं। चलिए अब इनमें से कुछ main branch of horticulture activities के बारे में जानते हैं, जैसे floriculture, olericulture, viticulture, pomology, turf and lawn management, grass cultivation, इन सब का मतलब क्या है।
दोस्तों, फ्लोरिकल्चर का मतलब फूलों और ऑर्नामेंट प्लांट यानी कि सजावटी पौधों की खेती और उसकी मार्केटिंग से होता है। देश में सबसे अधिक फूलों और सजावटी पौधों का कल्टीवेशन महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, हरियाणा और राजस्थान में होता है। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पादन निर्यात विकास प्राधिकरण के अनुसार 2019-20 में भारत ने 541.6 करोड़ रुपए का floricultural products Netherland, Germany, UK और यूनाइटेड अरब को एक्सपोर्ट किया था। भारत के लिए इस क्षेत्र में काफ़ी संभावनाएँ हैं। इसके बाद है Olericulture. Olericulture का संबंध सब्जियों के उत्पादन से है। इसे वेजिटेबल गार्डनिंग भी कहा जाता है। Olericulture के अंदर उन हर्बिसियस यानी कि औषधीय गुणों वाले नॉन वुडी प्लांट्स के कल्टीवेशन को भी शामिल किया जाता है, जिन्हें किचन में इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि बहुत से हर्बिसियस प्लांट देसी मसालों की कैटेगरी में आते हैं, जिन्हें स्पाइस फार्मिंग नाम के एक अलग नाम से जाना जा सकता है। स्पाइस फार्मिंग भी Horticulture की ही एक शाखा है। दोस्तों, सब्जियों के उत्पादन में इंडिया दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है। पहला स्थान चाइना का है। 2019 में हमने 185 मिलियन मीट्रिक टन यानी कि 185 मिलियन मीट्रिक टन सब्जियों का उत्पादन किया था, जिसमें आलू, टमाटर, प्याज, बैगन और गोभी इत्यादि प्रमुख फसल थे। इसके बाद है विटीकल्चर। विटीकल्चर को वाइन ग्रोइंग नाम से भी जाना जा सकता है। विटीकल्चर अंगूर की खेती से संबंधित होता है। दोस्तों, नेक्स्ट है pomology. Pomology का संबंध फलों के कल्टीवेशन से है। 2019 में भारत ने करीब 98 मिलियन मीट्रिक टन फलों का उत्पादन किया था, जिसमें केला, आम, पपीता और तरह-तरह के सेब प्रमुख फसल थे। भारत फलों के उत्पादन में चाइना के बाद दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। इसके बाद है turf and lawn management and grass cultivation. Bharat में इसका भी काफ़ी स्कोप है। Turf and lawn management and grass cultivation के अंदर खेल के मैदान, घरों के बागीचे और जानवरों के लिए चारे के रूप में फोडर और घास के उत्पादन की स्टडी, प्रोसेसिंग, मार्केटिंग, सेल इत्यादि को इसमें शामिल किया जाता है। दोस्तों, इस तरह से हमने देखा कि Horticulture के अंदर दूसरे कई तरह के प्लांट बेस्ड एक्टिविटीज़ को शामिल किया जाता है। चलिए अब कुछ दूसरे agriculture and allied sector पर नज़र डालते हैं। इसमें प्रमुख है Sericulture. Sericulture को सिल्क फार्मिंग भी कहा जाता है। Sericulture का संबंध सिल्क वर्म के कल्टीवेशन से है, सिल्क वर्म की खेती से है, जिसका इस्तेमाल सिल्क उत्पादन के लिए किया जाता है। सिल्क वर्म असल में कैटरपिलर है जो एक मोथ या पतंगे में बदलने से पहले एक कोकून बनाती है। इसी कोकून का इस्तेमाल सिल्क प्रोडक्शन में किया जाता है।
सिल्क बनाने की सबसे पहली विधि चाइना में ईजाद की गई थी। आज चाइना और इंडिया सिल्क या रेशम के सबसे बड़े उत्पादक देश हैं और पूरी दुनिया में सिल्क के उत्पादन का लगभग 60 प्रतिशत हिस्सा ये दोनों देश मिलकर उत्पादित करते हैं। भारत चीन के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सिल्क उत्पादक देश है। भारत ने 2019 में करीब 35,000 मीट्रिक टन कच्चा सिल्क का उत्पादन किया था। नेक्स्ट है Pisciculture. Pisciculture को फिश फार्मिंग भी कहा जाता है। आर्टिफिशियल तरीकों से कमर्शियल पर्पसेस के लिए मछली की ब्रीडिंग करना, यानी इसका प्रजनन कराना, उसका पालन करना, उसकी बिक्री इत्यादि एक्टिविटीज़ को Pisciculture कहा जाता है। Pisciculture के अंदर फिश पॉन्ड या फिश टैंक में खाने वाली मछली और सजावटी मछलियों का उत्पादन किया जाता है। Pisciculture एक्वीकल्चर का एक भाग है। एक्वीकल्चर के अंदर फिश फार्मिंग के साथ साथ दूसरे एक्वेटिक प्लांट, एल्गीज और दूसरे पानी के जीवों का कमर्शियल उत्पादन भी किया जाता है। एक्वीकल्चर का एक और स्पेशल ब्रांच है जिसे मरीन कल्चर कहते हैं, जिसमें खुले समुद्र में समुद्री जीवों का उत्पादन किया जाता है। जीडीपी डेटा के अंदर इन सारी गतिविधियों को फिशिंग एंड एक्वाकल्चर नाम के सेक्शन में शामिल किया जाता है। इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 के अनुसार Bharat annually 13.7 million metric ton मछलियों का उत्पादन करता है। इसमें करीब 50 प्रतिशत हिस्सा आर्टिफिशियल टैंक और पोंड में उत्पादित मछलियों का होता है। भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फिश प्रोड्यूसर है। चाइना मछली उत्पादन में पहला स्थान रखता है। नेक्स्ट है silviculture. Silviculture को फॉरेस्ट फार्मिंग भी कहा जाता है। Silviculture के अंदर जंगलों का रेस्टोरेशन, उनका ग्रोथ और उनका कंपोजिशन, हेल्थ, जानवरों के आवास या जिसे हम वाइल्ड लाइफ हैबिटेट कहते हैं उनका प्रोटेक्शन, टिम्बर की लकड़ियों का उत्पादन, इसी तरह की कई गतिविधियों को silviculture के अंदर शामिल किया जाता है। नेक्स्ट है Apiculture. Apiculture को बी कीपिंग या हिंदी में कहें तो मधुमक्खी पालन कहा जाता है। इसका इस्तेमाल हनी प्रोडक्शन में किया जाता है। कृषि और प्रसंस्करण खाद्य उत्पादन निर्यात विकास प्राधिकरण के अनुसार 2019-20 में भारत ने करीब साठ हजार मीट्रिक टन नेचुरल हनी का प्रोडक्शन किया था, जो करीब 88.65 मिलियन यूएस डॉलर के बराबर थी। भारत के लिए हनी के मेन खरीदार जो देश हैं वो हैं USA, Saudi Arab, United Arab Emirates, Canada और Qatar. Food and agricultural organization के अनुसार, जो कि यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है, उसके अनुसार 2017-18 में भारत दुनिया का आठवां सबसे बड़ा हनी प्रोड्यूसर देश था। इसमें पहला स्थान चाइना का था।
नेक्स्ट है वर्मी कल्चर। वर्मी कल्चर वर्म्स या केचुओं द्वारा खाद बनाने की प्रक्रिया से संबंधित है। केचुआ जब नेचुरल या ऑर्गेनिक वेस्ट को खाकर कंपोस्ट बनाता है तो इसे वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है। वर्मी कल्चर एक साइंटिफिक प्रोसेस है जिसके तहत एक कंट्रोल्ड वातावरण में कृत्रिम तरीके से अर्थवर्म द्वारा ऑर्गेनिक वेस्ट को डिकम्पोज कराया जाता है। इसके बाद जो बाई प्रोडक्ट बनता है उसे ही वर्मी कंपोस्ट कहते हैं, जिसका इस्तेमाल रासायनिक खादों के रिप्लेसमेंट के रूप में और ऑर्गेनिक फार्मिंग में किया जाता है। दोस्तों, इस तरह हमने agriculture and allied sector के कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स को समझ लिया है। मेरे ख्याल से आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाइए, क्योंकि जब भी आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं तो इससे हमें बड़ी प्रेरणा मिलती है नए वीडियो बनाने में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।